Incenter of a triangle, Hindi में कहते हैं इसे अंतःकेंद्र। क्या होता है ये? Intersecting point of a angle bisector in a triangle is called incenter. क्या मतलब है इसका कि किसी त्रिभुज के सभी अंतःकोण समद्विभाजक जिस बिंदु पर मिलते हैं उस बिंदु को हम कहते हैं उस त्रिभुज का अंतःकेंद्र या इनसेंटर। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी त्रिभुज के अंतःकोण जिस बिंदु पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं उसी बिंदु को उस त्रिभुज का हम अंतःकेंद्र कहते हैं। Intersecting point of a angle bisector in a triangle is called incenter. अगर आपसे कभी इन सेंटर के पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स पूछे जाएं तो उसे हम आई से डिनोट करते हैं और आई के जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, a into x1 plus b into x2 plus c into x3 upon में a plus b plus c, और वो उसका y coordinate क्या होगा, a into y1 plus b into y2 plus c into y3 upon में a plus b plus c, है ना। तो किसी भी त्रिभुज के जो अंतःकोण के अंतःकेंद्र के कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे, a into x1 plus b into x2 plus c into x3 divide by a plus b plus c, and जो y coordinate होगा वो क्या होगा, a into y1 plus b into y2 plus c into y3 divide by a plus b plus c, है ना। जहाँ पर वेयर a b c क्या है, साइड्स ऑफ ए ट्रायंगल, है ना, त्रिभुज की तीनों भुजाओं की साइड्स हैं, और x1 y1, x2 y2 और x3 y3 त्रिभुज के तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स हैं, है ना। अगर इसे हम फिगर से समझें तो कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक त्रिभुज है, त्रिभुज ABC, है ना, ये हमारा एक त्रिभुज है।
A B C। और आपको पता होगा अगर त्रिभुज ABC है तो A के सामने वाली जो साइड्स होती है उसको हम क्या मानते हैं, स्मॉल ए। It means ये वाली जो साइड होगी वो स्मॉल ए होगी, ये वाली जो साइड होगी वो क्या होगी, स्मॉल बी होगी क्योंकि बी के सामने है, और ये वाली जो साइड होगी वो क्या होगी, स्मॉल सी। क्यों? क्योंकि ये एंगल सी के सामने है। अगर हम इसके कोऑर्डिनेट्स माने, पॉइंट ए के जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो x1, y1 होंगे, पॉइंट बी के जो कोऑर्डिनेट होंगे वो x2, y2, और पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट्स मानते हैं x3, y3। तो बाय डेफिनेशन हमसे क्या बोला गया है, Incenter क्या होता है, intersecting point of a angle bisector. अब हमें एंगल बाइसेक्टर पता होना चाहिए, तो एंगल बाइसेक्टर क्या होता है, नाम से ही पता है, जो कोण को क्या कर दे, दो बराबर भागों में बांट दे, वो क्या होता है, हमारा एंगल बाइसेक्टर होता है। जैसे अगर हम एंगल सी की बात करें तो एंगल सी ये है, तो इससे एक रेखा खींचे जो इस एंगल को क्या कर दे, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे, तो ये क्या हो गया, इसका एंगल बाइसेक्टर हो गया। इसको अगर हम नाम दे दें क्या, CD, तो CD क्या है, एंगल बाइसेक्टर है, किसका, एंगल सी का। बट आप देख रहे होगे ये केवल एंगल बाइसेक्ट नहीं कर रहा है, ये सामने वाली भुजा को भी क्या कर रहा है, दो भागों में बांट रहा है, बट दो इक्वल पार्ट्स में नहीं बांटता। जो एंगल बाइसेक्टर होता है वो अपनी करस्पॉन्डिंग साइड के रेशियो में सामने वाली भुजा को क्या करते है, बांट देता है। It means ये जो रेशियो आया होगा, ये पॉइंट जो डी है वो AB को किस रेशियो में बांट रहा होगा, B is to A के रेशियो में। इसकी करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या है, B is to A है, तो ये किस रेशियो में बांट रहा होगा, B is to A के रेशियो में। क्लियर है। अगर हम एंगल ए के बाइसेक्टर की बात करें तो एंगल ए का जो बाइसेक्टर होगा, मान लेते हैं पॉइंट ई है, तो अगर AE angle bisector है तो वो BC को किस रेशियो में बांट रहा होगा, इसकी करस्पॉन्डिंग साइड्स में। इसकी करस्पॉन्डिंग साइड क्या है, B is to C है ना। ये वाली रेखा को किस रेशियो में बांट रहा होगा, B is to C के रेशियो में। अगर ठीक इसी प्रकार हम क्या करें, एक लाइन ड्रॉ करें, एंगल बी का बाइसेक्टर देखें तो एंगल बी का जो बाइसेक्टर होगा BF, वो क्या कर रहा होगा, AC को दो हिस्सों में बांट रहा होगा, और किस रेशियो में बांट रहा होगा, वो जो है वो इसकी करस्पॉन्डिंग साइड्स में बांट रहा होगा। तो ये वाली लेंथ होगी C और ये वाली लेंथ होगी A, तो किस रेशियो में बांट रहा होगा, C is to A के रेशियो में बांट रहा होगा। और ये वाला जो पॉइंट है वही क्या है हमारा Incenter पॉइंट है ना, जिसे हम आई से डिनोट करते हैं। और मान लेते हैं इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, x, y, और वही x, y coordinates किसके बराबर होते हैं, इसके बराबर होते हैं। और वो कैसे होते हैं उन्हें हम कैलकुलेट करके एक बार देख लेते हैं। तो आपको पता है कि जो लाइन AB है उसको पॉइंट D क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, दो हिस्सों में बांट रहा है। और किस रेशियो में बांट रहा है, B to A के रेशियो में बांट रहा है। अब हमें पॉइंट A और पॉइंट B के कोऑर्डिनेट्स तो पता है, तो हम पॉइंट D के कोऑर्डिनेट्स को कैलकुलेट कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं बाय सेक्शन फार्मूला। तो बाय सेक्शन फार्मूला अगर हम पॉइंट D के कोऑर्डिनेट को कैलकुलेट करें तो हम कह सकते हैं b into x2 plus a into x1 divide by b plus a, है ना। और अगर हम y coordinate को देखें तो क्या होगा, b into y2 plus a into y1 upon में b plus a। अगर इसे हम ढंग से लिखें तो क्या है ये, a into x1 plus b into x2 upon में a plus b, ये इसका x coordinate होगा। और ठीक इसी प्रकार अगर हम इसको भी सही से लिखें तो क्या है ये, a into y1 plus b into y2 divide by a plus b। अब हमारे पास पॉइंट D के कोऑर्डिनेट्स आ चुके हैं। अगर हम ध्यान से देखें त्रिभुज ACD को, है ना, अगर हम इस वाले छोटे वाले त्रिभुज को ध्यान से देखें तो आप देख रहे होंगे एंगल A अभी भी क्या कर रहा है, ये वाला जो है हम बोल सकते हैं A और I क्या है, एंगल बाइसेक्टर है किसका, एंगल A का। और ये एंगल बाइसेक्टर है तो ये अभी भी सामने वाली भुजा को क्या कर रहा होगा, एक फिक्स रेशियो में बांट रहा होगा। वो फिक्स रेशियो क्या होता है, इसकी करस्पॉन्डिंग साइड। तो ये वाली साइड तो क्या है, B है, ये वाली साइड अभी भी B है, बट आपको देख रहे होगे ये पूरा ट्रायंगल हम नहीं ले रहे, आप छोटा वाला ट्रायंगल ले रहे हैं। It means आपको अब कौन सी लेंथ निकालनी पड़ेगी, ये वाली लेंथ। तो आपको ये पूरी लेंथ पता थी कितनी थी, ये पूरी लेंथ कितनी थी, अगर हम इस लेंथ की बात करें तो ये पूरी लेंथ कितनी थी, C थी। और ये वाली यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ थी वो क्या थी, B to A के रेशियो में डिवाइड हो रही थी। It means अगर आपको ये वाली लेंथ को फाइंड करना है तो ये वाली जो लेंथ होगी वो किसके इक्वल होगी, आपको रेशियो पता होगा, है ना। हम क्या करते हैं, b into c divide by whole ratio यानी a plus B। तो हम कह सकते हैं कि जो ये लेंथ आई है वो क्या आई है, इसकी लेंथ कितनी होगी, BC upon में A plus B होगी। It means अगर हम इनका रेशियो निकालें तो B is to BC upon में A plus B आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे रेशियो की बात कर रहे होंगे तो B upon में क्या लिखा हुआ है, BC upon में A plus C। आप देख रहे होंगे ये इससे कैंसिल आउट होगा और ये चीज़ कहाँ चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। It means जो रेशियो आएगा फाइनली वो क्या आएगा, A plus B upon में C। तो हम कह सकते हैं ये जो रेशियो आएगा इसका वो कितना आएगा, अगर इसे हम रफ कर दें तो ये जो रेशियो आएगा वो क्या आएगा, A plus B is to C के रेशियो में डिवाइड हो रहा होगा। तो अगेन अब हमारे पास पॉइंट C और पॉइंट D के कोऑर्डिनेट्स पता हैं और I जो है इस रेखाखंड को, इस सेक्टर को क्या कर रहा है, इस सेगमेंट को क्या कर रहा है, दो भागों में डिवाइड कर रहा है, किस रेशियो में, A plus B और C। तो I के हम कोऑर्डिनेट्स निकाल सकते हैं बाई सेक्शन फार्मूला, बहुत आसानी से हम कैलकुलेट कर रहे होंगे। तो अगर हम I के बाई सेक्शन फार्मूला कोऑर्डिनेट्स निकालें तो वो क्या हो जाएंगे, अगर हम इसे रफ कर दें तो क्या होगा, a plus b into this one, तो हम कह सकते हैं a plus b multiply by ax1 plus bx2 divide by a plus b plus c into x3, c into x3 और डिवाइड होगा किससे, a plus b plus c से। ये तो था x quadrant, अगर y quadrant निकालें तो सेम इसी तरह इसका मल्टीप्लाई इससे कर रहे होंगे तो a plus b multiply by ay1 plus by2 upon में a plus b plus c multiply by x3 sorry y3 upon में a plus b plus c। आप देख रहे होगे ये वाला पार्ट इससे कट जाएगा, ये वाला पार्ट इससे कट जाएगा, तो फाइनली हमारे पास बचा क्या, ax1 plus by x2 plus c x3 upon में a plus b plus c। Similarly अगर इसमें देखें तो ay1 plus by2 plus c y3 upon में a plus b plus c। और शायद यही कोऑर्डिनेट्स क्या हमने पढ़े हैं, Incenter के पढ़े हैं। तो हम कह सकते हैं कि Incenter के जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, ax1 plus by2, sorry ax1 plus b x2 plus c x3 divide by a plus b plus c and जो y coordinate होगा वो किसके बराबर होगा, a y1 plus b y2 plus c y3 upon में a plus c plus b। Clear है? जहां पर a, b और c क्या है, त्रिभुज की साइड्स हैं, और x1 y1, x2 y2 और x3 y3 क्या है, त्रिभुज के तीनों साइड्स के कोऑर्डिनेट्स हैं। तो ये था आपका Incenter. एक क्वेश्चन लिखेगा, find the coordinate of a incenter of a triangle whose vertices are 0, 0, 0, 3 and 4, 0। क्या कह रहा है हमसे क्वेश्चन में कि किसी त्रिभुज के Incenter यानी अंतःकेंद्र के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जिसके शीर्षों के निर्देशांक हैं 0, 0, 0, 3 एंड 4, 0। तो हमने पढ़ा है अभी कि हमारा जो Incenter होता है वो किसके इक्वल होता है, a x1 plus b x2 plus c x3 divide by a plus b plus c and a y1 plus b y2 plus c y3 divide by a plus b plus c divide by 2। जहाँ पे a b c क्या होते हैं, त्रिभुज की साइड्स होती हैं। तो सबसे पहले तो हमें इस त्रिभुज की साइड्स को कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो अगर आप ध्यान से देखो इन वर्टिसेस को, तो एक वर्टिसेस तो किसका है, ओरिजिन का है। It means आपका एक पॉइंट जो होगा वो यहाँ पे लाई कर रहा होगा 0, 0, और आप दूसरे पॉइंट्स को अगर देख रहे होगे तो जो पॉइंट बी है वो किस पर लाई कर रहा है, उसका एक्स Coordinate 0 है। It means वो कहाँ पे लाई कर रहा होगा, वो वाई एक्सिस पर लाई कर रहा होगा। It means ये जो लेंथ होगी वो 0, ये जो पॉइंट होगा वो 0, 3 होगा। और अगर एक्स कोऑर्डिनेट की बात, सी पॉइंट की बात करें तो वो हमारे किस में लाई कर रहा होगा, एक्स एक्सिस पर। क्यों? क्योंकि उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है, 0 है। It means ये जो पॉइंट होगा वो क्या होगा, 4, 0। तो अगर हम इनको मिला दें आपस में तो एक त्रिभुज बन जाएगा जिसके हम लेंथ ईजिली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये वाली लेंथ कितनी होगी, 3 होगी, और ये वाली लेंथ कितनी होगी, 4 होगी, और बाय पाइथागोरस ये वाली लेंथ क्या होगी, 5 होगी। 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर इक्वल टू अंडर root में 25 होगा, और जो कि इक्वल होगा 5 के। तो हमारे पास अब तीनों लेंथ हैं, तो बस इन तीनों लेंथ और इन तीनों पॉइंट्स को हम यहाँ पे पुटअप करेंगे और हमारा Incenter मिल जाएगा। तो 0 इंटू 5 तो कोई मतलब नहीं है हम इसको लिखने का, तो ये 0 ही हो जाएगा, and 4, 3 it means 12, plus 0, 4, it means वो 0 ही हो जाएगा। अगर हम इसको अच्छे से लिखें तो क्या होगा, 0 into 5 plus 3 into 4 plus 0 into 4, यही है हमारा। डिवाइड बाई क्या कर रहे होंगे, a plus b plus c, कितना है 4 5 9 9 3 3 4 5, है ना, क्लियर है। अगर हम इसी को इसके y quadrant की बात करें तो y quadrant क्या होगा, 0 into 5 0 into 5 plus 0 into 3 plus 3 into 4 divide by 3 plus 4 plus 5। तो अगर हम इसको कैलकुलेट कर रहे होंगे तो ये क्या आ जाएगा, 12 डिवाइड बाई 12 एंड सेम यहाँ भी 12 डिवाइड बाई 12, जो कि कैंसिल आउट हो रहा होगा, तो क्या आ रहा होगा आंसर 1:1। It means आपका यहाँ पे कोई पॉइंट होगा 1:1, जो कि क्या होगा, इस त्रिभुज का क्या होगा, इन सेंटर होगा, अंतः केंद्र होगा। तो क्लियर है आपको कैसे कैलकुलेट कर रहे होंगे अंतः केंद्र। सबसे पहले हम साइड्स निकालेंगे, साइड्स की लेंथ को कैलकुलेट करेंगे बाय डिस्टेंस फार्मूला, और then हम इस फार्मूले में पुटअप करके उनके क्वाड्रेंट्स को कैलकुलेट कर पा रहे होंगे। क्लियर है? तो ये था हमारा Incenter of a triangle.